Friends, welcome to learning way. तो गाइज इस वीडियो में बात करने वाले हैं भूगोल के टॉप 25 महत्वपूर्ण प्रश्न को लेकर के। ये सारे के सारे प्रश्न आपका NTPC, UPSI, SSC GD सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। फर्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे पूछा यह गया है कि निम्नलिखित संघ शासित क्षेत्रों में सबसे कम क्षेत्रफल किसका है। अब देखिए संघ शासित की बात आई है, यहाँ पे बात हो रही है किसको लेकर के, यूनियन टेरिटरीज को लेकर के बात हो रही है। तो बताना यह है कि किस यूनियन टेरिटरी का एरिया सबसे कम है। तो ये कम है लक्षद्वीप का, यानी कि इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। कितना एरिया है भाई इसका, 32 किलोमीटर स्क्वायर। उसके बाद आपका आता है चंडीगढ़, जिसका एरिया है 114 किलोमीटर स्क्वायर। फिर उसके बाद आता है पुदुच्चेरी, जिसका एरिया है चार सौ उन्नासी किलोमीटर स्क्वायर। और फिर उसके बाद आपका आता है दादरा नागर हवेली एंड दमन दीव, जिसका एरिया है 603 किलोमीटर स्क्वायर। फिर उसके बाद आपका आता है दिल्ली, जिसका एरिया है एक हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर। एंड then फिर जम्मू कश्मीर बयालीस हजार दो सौ इकतालीस। और उसकी बात अगर हम बात करें लद्दाख को लेकर के, तो लद्दाख का एरिया है उनसठ हजार एक सौ छियालीस। यानी कि अगर हम एरिया को लेकर के बात करें, जो सबसे बड़ा यूनियन टेरिटरी है वो है आपका लद्दाख और सबसे छोटा है लक्षद्वीप। I hope guys clear हुआ होगा। आगे हम बात कर लेते हैं हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है। तो हीराकुंड की अगर हम बात करें तो ये आपका बना हुआ है महानदी पर, यानी कि इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, हीराकुंड बांध आपका महानदी पर बना हुआ है। आगे हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पूछा गया है कि रावी नदी पर निर्मित देश का सबसे ऊंचा बांध है। तो सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? ये है आपका रणजीत सागर बांध, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक चीज यहां से और ध्यान रखिएगा, रणजीत सिंह बांध को थीन बांध भी कहा जाता है और ये पंजाब का सबसे बड़ा जल विद्युत बांध है। तो ये दोनों पॉइंट इसके लेकर के ध्यान रखिएगा। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि पूर्वी भारत का सुंदरबन का उदाहरण है। तो इसका जो उदाहरण है ये है आपका मैनग्रोव पारिस्थितिक तंत्र का, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि निम्नलिखित में वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारत क्षेत्र में नहीं है। तो ये किसका नहीं है? ये नहीं है ब्रह्मपुत्र का, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब इसको लेकर के दो बातें बहुत जरूरी हैं जो आपको ध्यान रखनी है, एग्जाम में पूछी गई हैं। एक तो ये भाई कि ये लंबी नदी है, अगर हम इसकी लेंथ को लेकर के बात करें तो कितना है, उनतीस सौ किलोमीटर। और दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि जो ब्रह्मपुत्र है इसको बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि वह कौन सी नदी है जिसको बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है, तो ये है आपका ब्रह्मपुत्र। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है। तो भारत को लेकर के बात करी गई है, ध्यान रखिएगा गोदावरी जो है वो भारत की सबसे बड़ी नदी है और गोदावरी को दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है। अगर मैं बात करूं ये किस राज्य से होकर के गुजरती हैं, तो महाराष्ट्र हो गया, तेलंगाना हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया एंड आपका आंध्र प्रदेश हो गया। इन राज्यों से होकर के गोदावरी जो नदी है ये गुजरती है। आगे हम बात कर लेते हैं, निम्न में से कौन से राज्य की सीमा मिजोरम से नहीं लगती है। तो ये किस राज्य की नहीं लगती है? ये नहीं लगती है नागालैंड की। यानी कि इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब अगर मैं बात करूं कि मिजोरम किन किन राज्यों के साथ अपनी सीमाओं को शेयर करता है, तो म्यांमार के साथ करता है, आसाम के साथ करता है, त्रिपुरा के साथ करता है और साथ साथ मणिपुर के साथ भी करता है। ठीक है ना, किसके साथ? मणिपुर के साथ करता है। इन चार राज्यों के साथ करता है। अगर मैं देश को लेकर के बात करूं तो जो आपका बांग्लादेश है, है ना, बांग्लादेश के साथ ये क्या करता है, सीमा को शेयर करता है। एक चीज मिजोरम को लेकर के और ध्यान रखिएगा, अगर मैं मिजोरम को लेकर के बात करूं तो ये आसाम से अलग होकर, ठीक है ना, 1972 में बना था। आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पे नेक्स्ट है कि भारत में सबसे अधिक मैंगनीज पैदा करता है। तो सबसे अधिक मैंगनीज कौन पैदा करता है ये बताना है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मध्य प्रदेश। ठीक है ना, सबसे अधिक मैंगनीज मध्य प्रदेश ही पैदा करता है। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि भवानी सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे ऑप्शन दिख ही रहा होगा आपको, भवानी बांध पर बनाया गया है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, ये है कहां पे भवानी सागर बांध? तो ये आपको देखने को मिलेगा तमिलनाडु में। ठीक है ना, कहां पे? तमिलनाडु में। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि निम्न में से कौन सी राष्ट्रीय उद्यान आसाम में है। तो बहुत ही फेमस है और सभी को नाम याद हो गया होगा कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है ना, काजीरंगा नेशनल पार्क जो है ये आपको आसाम में देखने को मिलेगी। और काजीरंगा किस वजह से फेमस है ये भी मैं आपको कई बार बता चुका हूं, एक सींग के गेंडे के लिए। काजीरंगा नेशनल पार्क में एक सींग का गेंडा पाया जाता है। आसाम का राष्ट्रीय पशु भी एक सींग का गेंडा ही है और ये यहीं पे पाया जाता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि भारत की कौन सी राज्य सीमा सिक्किम के साथ लगा हुआ है।
किस राज्य की सीमा सिक्किम के साथ लगी हुई है? ठीक है, तो ये अगर हम बात करें तो पश्चिम बंगाल, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है गाइस, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि माजुली द्वीप किस राज्य में स्थित है? तो अगर मैं माजुली द्वीप को लेकर के बात करूं, ये आपका आसाम राज्य में स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि जोग जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो जोग को लेकर के बात करें, ये आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, जोग जलप्रपात कर्नाटक। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि भारत सबसे लंबी नदी न, सबसे लंबी नहर कौन सी है? भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो ये कौन सी है? ये है आपका इंदिरा गांधी नहर, यानी कि इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, और देखिए इसकी लंबाई कितनी है, तो 470 किलोमीटर। कितना भाई? 470 किलोमीटर, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि क्षेत्रफल के दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का यहाँ पे सातवां स्थान है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है ना, और इसका एरिया है कितना? तो बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। अच्छा, नंबर एक पे कौन है? तो नंबर एक पे है रशिया। नंबर दो पे कौन है? नंबर दो पे है कनाडा। नंबर तीन पे कौन है? नंबर तीन पे है आपका यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। ठीक है, और भारत है अपना सातवें स्थान पे। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया था? तो जो इसका प्रयोग करा गया था ये करा गया था आपका ग्रीक भाषा में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील निम्नलिखित में से कौन सी है? ठीक है, तो ये कौन सी है? ये है आपका वूलर झील, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सबसे पहली बात तो ये पूछी जाती कि वूलर झील है कहाँ पे, तो ये आपको ध्यान रखना है जम्मू कश्मीर में ये है। और इसका एक और नाम है जो इसका बोलते हैं ओरिजिनल नेम, असली नाम, वो है महापद्मा सार। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि लोनार झील किस राज्य में स्थित है? तो लोनार झील जो है आपका वो आपका महाराष्ट्र राज्य में स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं? तो भारत में आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब ये आठ प्रकार की मिट्टियां कौन-कौन सी हैं नोट कर लीजिएगा। जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, मरुस्थली मिट्टी, लवणी मिट्टी, दलदली मिट्टी और पर्वतीय मिट्टी। ये आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टियों का विस्तार पाया जाता है? तो यहां पे जो आपको देखने को मिलेगा ये आपका जलोढ़ मिट्टी का, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब ये जलोढ़ मिट्टी भारत के किस स्थान में आपको देखने को मिलेगी? तो उत्तरी विशाल मैदानों में आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि क्षेत्रफल के आधार पर भारत की मिट्टियों का सही अवरोही क्रम है। तो अगर हम इसको लेकर के बात करें तो सबसे पहले तो आपका जलोढ़ मिट्टी, फिर आपका लाल, फिर आपका काली, फिर आपका लेटराइट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? तो सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह जो है ये आपका बुध है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सबसे छोटा ग्रह कहलाता है अपने सौरमंडल को लेकर के बात करें, और ये जो सूर्य की परिक्रमा करता है वो कितने दिन में करता है? अट्ठासी दिन में करता है। कितने दिन में? अट्ठासी दिन में। तो ये दोनों बातें ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि भारत में प्रथम सीमेंट संयंत्र 1904 ईस्वी में कहां पे स्थापित किया गया था? तो ये कहां पे करा गया था? ये करा गया था चेन्नई में, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि भारी मशीन प्लांट कहां स्थित है? तो भारी मशीन प्लांट आपका रांची में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। लास्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि कानपुर किस लिए प्रसिद्ध है? तो कानपुर जो है ये आपका चमड़ा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो ये थे आपके टॉप 25 इंपॉर्टेंट प्रश्न जिनको हम लोगों ने यहाँ पे डिटेल में कवर करा है। सो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक बार लाइक जरूर करिएगा और लोगों को शेयर करिएगा जिससे और लोगों का इसका बेनिफिट मिल सके। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। So friends, thank you and all the very best for your examination.